Good afternoon friends, welcome to Magadh education. Magadh education में आपका स्वागत है। ठीक है, तो हम लोग किस चीज़ का क्लास हम लोग देख रहे थे? इंडियन रिवर्स का। इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हम लोग कवर कर चुके हैं। ठीक है, इंडियन रिवर्स में मैक्सिमम हम लोग 80 क्वेश्चंस हम लोग देख चुके थे इंडियन रिवर्स का। जितनी भी रिवर्स थी हमारी कहाँ से ओरिजिनेट होती थी और कहाँ पर ये फ्लो होती थी, कहाँ पर जाकर ये एंड होती थी, तो इससे हम लोग बहुत सारे क्वेश्चन डील कर लिए थे हमारे इंडियन रिवर से। तो आज भी हम लोग कुछ क्वेश्चन हमारे इंडियन रिवर से लेकर के आए हैं। ठीक है, तो आज भी हम लोग देखेंगे क्या इंडियन रिवर्स हमारे जो भी भारत की नदियां हैं कहाँ कहाँ से फ्लो होती है, कहाँ कहाँ ये जाकर के मिलती हैं, या तो हमारे अरेबियन सी में मिलेंगी या हमारे बे ऑफ बंगाल में मिलेंगी। ठीक है, तो इसी नदी के बारे में हम लोग आज डील करने वाले हैं कुछ क्वेश्चन। फिर उसके बाद हम लोग अपना नेक्स्ट टॉपिक लेकर के आएंगे। इंडियन रिवर्स देखने के बाद हम लोग कौन सा इंडियन लेक्स, ठीक है, जितनी भी हमारी झील है वो कौन से राज्य में हमारे स्थित है, आ, उसका क्लास हम लोग लेकर के आएंगे इस टॉपिक के खत्म हो जाने के बाद। ठीक है, तो आज हम लोग अपना आ, क्लास स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा ये पहला क्वेश्चन है, देखते हैं इंडियन रिवर से। ये हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, the river the river which joins Ganga from southern state side. दक्षिण दिशा से गंगा में मिलने वाली नदी है। ठीक है, दक्षिण दिशा, एक रिवर का नाम बताना है आपको जो क्या ज्वाइन होती है किसमें, हमारे गंगा में। ठीक है, हमारी सबसे लॉन्गेस्ट रिवर कौन है इंडिया की, सबसे लॉन्गेस्ट रिवर हमारी कौन सी है, सबसे लॉन्गेस्ट गंगा रिवर। ठीक है, जिसकी हमारी लेंथ कितनी है, पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर की टोटल लेंथ है। ठीक है, इंडिया का सबसे लॉन्गेस्ट रिवर में हमारा आता है कौन सा, गंगा रिवर। तो आपको बताना है जो गंगा रिवर है ना उसमें कौन सी नदी आकर के ज्वाइन होती है, कौन से साइड से हमारे साउथर्न साइड, मतलब दक्षिण, दक्षिण दिशा से गंगा में मिलने वाली कौन सी नदी है। फॉर एग्जांपल ये हमारी गंगा फ्लो हो रही है। ठीक है, तो इधर हमारे नॉर्थ से आकर के कुछ नदियां मिलेंगी, कुछ हमारे साउथ से आकर के मिलेगी, कुछ हमारे इधर वेस्ट साइड से आकर के मिलेगी, कुछ हमारी ईस्ट साइड से आकर के मिलती है। ठीक है, तो आपको यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है, हमारे साउथ साइड से जो आकर के नदियां मिलती है ना, साउथ मतलब दक्षिण साइड से जो नदियां आकर के मिलती है, आपको बताना है दक्षिण साइड से नदियां कौन सी नदी आकर के मिलती है। ऑप्शन ए हमारा क्या, बेतवा नदी, ऑप्शन बी हमारा क्या, चंबल नदी, ऑप्शन सी क्या हमारी सोन नदी, एंड ऑप्शन डी हमारी क्या है, केन नदी। तो आपको बताना है साउथर्न साइड से, दक्षिण साइड से हमारी गंगा नदी में कौन सी नदी आकर के मिलती है। ठीक है, कौन सी नदी आकर के मिलती है दक्षिण साइड से हमारी गंगा नदी में, बेतवा, चंबल, सोन और केन। कौन सी नदी आकर के मिलती है हमारे दक्षिण साइड से? क्या होगा करेक्ट आंसर, जल्दी से कमेंट करिए, कौन सी नदी आकर के मिलती है? हमारी सोन नदी आकर के मिलती है। ठीक है, option C is the correct answer, जो हमारी सोन नदी है। ठीक है, वो जैसे हमारी गंगा है, ठीक है, सबसे बड़ी नदी हमारी गंगा है, तो उसमें कुछ हमारी बहुत सारी छोटी छोटी नदियां आकर के क्या होती है ना, गंगा रिवर में आकर के मिल जाती है। ठीक है, छोटी छोटी नदियाँ होती है, जैसे बहुत सारी रिवर है, यमुना हो गई, ये भी बड़ी नदी है, लेकिन हमारे बहुत सारी नदियाँ गंगा रिवर में आकर के मिलती है। फिर ये उसे जो नदी आकर के मिलती है उसे क्या कहते हैं हम लोग, सहायक नदी कहते हैं। ठीक है, ट्रिब्यूटरी रिवर कहते हैं। फिर नदी उसमें आकर के मिल जाती है, छोटी छोटी नदियाँ, फिर ये क्या करती है, फ्लो होती है नदी। फिर ये जो गंगा रिवर है वो ब्रह्मपुत्रा नदी से आकर के मिलके हमारे कहाँ गिरती है, बंगाल की खाड़ी में गिरती है, बे ऑफ बंगाल में। तो यहाँ पे क्या पूछ रहा था, जो गंगा में आकर के ज्वाइन होती है हमारे साउथ एंड साइड से, वो कौन सी नदी होगी हमारी, सोन नदी, ठीक है। Option C is the correct answer. अब आते हैं नेक्स्ट पे। Given here are four places situated on the bank of the river Narmada, Jabalpur, Mandla, Amarkantak and Bharuch. In which order do these places occur from the source of the river to its mouth? यहाँ नर्मदा के तट पर स्थित चार स्थान दिए गए हैं, ठीक है। यहाँ पे नर्मदा के तट, मतलब जो नर्मदा रिवर है उसके बैंक में, उसके तट पे कितने टोटल चार स्थान, मतलब चार जगह का नाम दिए गए हैं। वो कौन से जगह के नाम है हमारे, जबलपुर है, मंडला है, अमरकंटक एंड बारूच, ये चार जगह के नाम दिए गए हैं जो हमारे नर्मदा बैंक पे स्थित है, ठीक है। नर्मदा नदी के बैंक मतलब तट पे ये स्थित है। तो आपको बताना है कि ये स्थान नदी के उद्गम स्थल से मुहाने तक किस क्रम में होता है। तो अब तो आपको इसमें आपको क्या बताना है, एक सीक्वेंस बताना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक नदी फ्लो हो रही है, इसके मुहाने से लेकर जो नदी जहाँ पे एंड होती है, जिसका सोर्स से लेकर जहाँ पे नदी एंड होती है, वहाँ पर से वहाँ तक बहुत सारे स्टेट, राज्य, शहर को ये टच करते हुए नदियाँ आती है, जितनी भी नदियाँ होती हैं। तो आपको यहाँ पे चार स्थान के नाम दिए हुए हैं, तो आपको बताना ही। जैसे फॉर एग्जांपल ये हमारी कौन सी नर्मदा नदी बह रही है, ठीक है, तो ये हमारे क्या मुहाना हुआ, यहाँ पे जाकर के हमारी रिवर एंड होती है, ठीक है। तो इसमें बैंक पे, इसके तट पे हमारे कौन कौन, मंडला, जबलपुर, अमरकंटक और बारूच स्थित है इसके तट पे। लेकिन आपको इसको क्या करना है, इसको सीक्वेंस वाइज इसको अरेंज करना है, ठीक है। सीक्वेंस में इसको अरेंज करना है मुहाने से लेकर इसके अंत तक, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन में क्या हमारा जबलपुर है, मंडला है, अमरकंटक एंड बारूच, इसको अरेंज करना है। तो ये नर्मदा रिवर है जो हमारी नर्मदा रिवर जो कहाँ से ओरिजिनेट होती है हमारी मध्य प्रदेश, ठीक है। मध्य प्रदेश में कहाँ से, जो हमारी अमरकंटक की पहाड़ी है, ठीक है, अमरकंटक हिल जिसको बोलते हैं, उसमें एक रेंज का रेंज है जिसको श्रेणी बोलते हैं, उसी रेंज से ये निकलती है, ठीक है, नर्मदा। तो नर्मदा कहाँ हुई हमारी, मध्य प्रदेश में। ये रिवर यहाँ से ओरिजिन ओरिजिनेट होती है, जो विंध्या रेंजेस एंड सतपुरा रेंजेस एक जो बीच है ना, वहीं से ही नदी फ्लो करके आती है, तो ये अमरकंटक से निकलती है। तो पहला तुम्हारा हो गया अमरकंटक, ठीक है, मान लो यहाँ पे हमारा अमरकंटक है, यहाँ पे थ्री हो गया। फिर उसके बाद कौन सा, फिर ये मंडला वाला रीजन, ठीक है, ये भी हमारे मध्य प्रदेश में पड़ता है। फिर ये नदी कहाँ, मंडला वाले रीजन को टच करती है। फिर हमारी ये जबलपुर, ये भी हमारे कहाँ, मध्य प्रदेश में ये जग, जगह का नाम है, तो ये फिर किसको, जबलपुर को ये टच करती है हमारी नर्मदा रिवर। फिर उसके बाद हमारी ये बारूच वाले रीजन को क्या करती है, टच करती है। इसका सीक्वेंस क्या हो गया, three two one and four. तो इसका सही आंसर ऑप्शन कौन सा होगा, three two one four, option A is the correct answer, ठीक है, option A is the correct answer इसका हो जाएगा। सही सीक्वेंस में इसको अरेंज करना था। अब आते हैं नेक्स्ट पे।
The river on which the reservoir for India for Indira Gandhi canal has been built is, ठीक है, वह नदी जिस पर इंदिरा गांधी नहर के लिए जलाशय बनाया गया। तो इंदिरा गांधी कैनाल का नाम आप लोग सुने होंगे, ठीक है, इंदिरा गांधी कैनाल। तो ये क्या है, एक, एक कैनाल है, ठीक है, जो इंदिरा गांधी के नाम पे बनाया गया, जो कहाँ, इसको अभी राजस्थान कैनाल के नाम से भी जानते हैं, बहुत लोग इसको राजस्थान कैनाल के नाम से भी जानते हैं। किसको? इंदिरा गांधी कैनाल को हमारे। यहाँ पे क्या क्वेश्चन कह रहा है, वह नदी जिस पर ये इंदिरा गांधी नहर के लिए जलाशय बनाया गया, आपको उस रिवर का नाम बताना है, ठीक है, ये एक रिजर्वेयर है, एक उस रिवर का नाम बताना है जो हमारी इंदिरा गांधी कैनाल जिस पे बनी हुई है। तो इंदिरा गांधी कैनाल हमारे कौन से रिवर पे बनी हुई है, आपको ये बताना है। ऑप्शन है Sutlej, option B Ravi and option C हमारी लूनी नदी एंड ऑप्शन डी हमारी झेलम नदी, ठीक है। तो ये जो रिवर है अभी ये बैराज, ये जो फरक्का बैराज है ना, उसी उसी वाले क्षेत्र पे इस पे इसको बनाया गया हमारे। वो कौन से नदी पे बनाया गया? सतलज हो गए, रावी हो गए, लूनी हो गए और झेलम हो गया। तो आपको बताना है कौन से नदी पे हमारी इंदिरा गांधी कैनाल को बनाया गया है, ठीक है। कौन सी नदी पे बनाया गया हमारे, कौन सी नदी के? सतलज रिवर, ठीक है, जो हमारी सतलज नदी है उस पर हमारे इंदिरा गांधी कैनाल का फॉर्मेशन किया गया। अब इसका वाटर का यूज़ क्या होता है, रिजर्वेयर का यूज़ क्या होता है, हमारा जो बांध वाला क्लास था, डैम रिजर्वेयर का क्लास था, अगर आप वो क्लास देखे होंगे तो आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। तो अगर आप नहीं देखे तो एक बार वो क्लास आप विजिट कर सकते हैं हमारे चैनल पे है Magadh Education में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, सतलज, तो ये रिजर्वेयर होता है, एक लेक होता है, हमारा डैम होता है, एक रिजर्वेयर होता है। डैम क्या करती है, हमारे पानी को रोक के रखती है जब इसका नीड पड़ता है, ठीक है, ताकि ओवरफ्लो ना हो या फिर फ्लड ना हो, इसलिए इस पानी को रोक रखती है। तो कुछ पानी इसको एरिगेशन में यूज़ किया जाता है, कुछ पानी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए किया जाता है, जिसको हाइड्रो पावर प्लांट बना बनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, ऑप्शन ए सतलज रिवर पे हमारी इंदिरा गांधी कैनाल स्थित है। अब आते हैं नेक्स्ट पे, हमारा क्वेश्चन ये, which is the correct sequence of the rivers. यहाँ पे आपको क्या बताना है, correct sequence of the river. कौन कौन रिवर हमारे? गोदावरी है, महानदी है, नर्मदा है एंड हमारी तापी है। तो is the descending order of their length, ठीक है। गोदावरी, महानदी, नर्मदा एंड तापी नदियों का उनकी लंबाई के अवरोही क्रम में सही क्रम क्या है? तो यहाँ पे आपके कुछ, आपको कुछ रिवर्स के नाम दिए गए, ठीक। कौन सी रिवर्स है हमारी? महानदी, नर्मदा, तापी एंड हमारी गोदावरी, ठीक है। ये रिवर्स, कुछ यहाँ पे रिवर्स के नाम दिए गए, आपको इसको क्या करना है, इसके लेंथ के अकॉर्डिंग, ठीक है। अब रिवर्स होती है तो उसके कुछ लेंथ भी होगी, जैसे हमारी गंगा नदी की टोटल लेंथ लंबाई कितनी है, पच्चीस सौ पच्चीस किलो किलोमीटर है। तो ये सब नदियाँ की भी हमारी क्या होती है, कुछ लेंथ होती है। तो आपको लेंथ के अकॉर्डिंग क्या करना है, इसको अरेंज करना है। इसके लिए आपको क्या लेंथ पता रहना ज़रूरी है। तो जैसे कि हम लोग प्रीवियस क्लास में क्या हम बताए थे, प्रीवियस क्लास में सबसे लॉन्गेस्ट नदी मतलब सबसे बड़ी नदी कौन है हमारी, गंगा, ठीक है। उसके बाद हमारी कौन सी नदी थी, गोदावरी, ठीक है। उसके बाद हमारी कौन सी नदी थी, नर्मदा। फिर उसके बाद हमारी कौन सी नदी थी? कृष्णा। ये हमारा सीक्वेंस चल रहा था, ठीक है, ये हमारा क्या था? सीक्वेंस चल रहा था। सबसे बड़ी नदी गंगा, गोदावरी, नर्मदा एंड हमारी कृष्णा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ये जो हमारी गोदावरी, महानदी, नर्मदा एंड तापी रिवर, इसको लेंथ के अकॉर्डिंग इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है, ठीक है। तो इसका सही सीक्वेंस क्या होगा? तो यहाँ पे सबसे सेकेंड लार्जेस्ट हमारी रिवर कौन थी? गोदावरी, ठीक है, गोदावरी ये सेकेंड लार्जेस्ट लॉन्गेस्ट रिवर थी हमारी गोदावरी। उसके बाद हमारी कौन? नर्मदा, ठीक है। तो ये हो गया वन, ये हो गया टू, फिर हमारी कौन थी? तापी महानदी। इसके बाद हमारी महानदी है थ्री, फिर उसके बाद तापी। तो इसका सही सीक्वेंस क्या हो जाएगा? पहले हमारी गोदावरी, फिर उसके बाद नर्मदा, फिर उसके बाद हमारी महानदी एंड फिर हमारी तापी। ये इसका क्या हो जाएगा? डिसेंडिंग ऑर्डर, मतलब घटते क्रम में इसको क्या करना है? अरेंज करना है। तो इसका सही सीक्वेंस क्या हो जाएगा? Godavari, Narmada, Mahanadi and Tapi. Option B is the correct answer, ठीक है, ये इसका क्या है? सही सीक्वेंस है। अब आते हैं नेक्स्ट पे, रिवर गोदावरी फ्लो थ्रू। जो गोदावरी नदी है ना, वो किससे होकर के बहती है? ये जो गोदावरी रिवर है वो कौन से राज्य से होकर के बहती है, मतलब कौन से राज्यों को टच करते हुए ये जाती है? आपको स्टेट का नाम बताना है, कौन सी हमारी गोदावरी, गोदावरी, ठीक है। गोदावरी को और क्या कहा जाता है? दक्षिण गंगा के नाम से भी जाना जाता है। क्या? दक्षिण गंगा के नाम से गोदावरी रिवर को भी जाना जाता है, जो हमारी सेकेंड लॉन्गेस्ट रिवर इंडिया की, फर्स्ट हमारी गंगा एंड सेकेंड हमारी गोदावरी, ठीक है। तो ये गोदावरी नदी बताना है कौन से कौन कौन से राज्यों से होकर के गुजरती है। ऑप्शन है हमारा Maharashtra and Andhra Pradesh, Maharashtra Orissa and Andhra Pradesh, Maharashtra Karnataka and Andhra Pradesh, Maharashtra Karnataka Orissa and Andhra Pradesh, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा सही सीक्वेंस? कौन कौन से राज्य को टच करके हमारी गुजरती है गोदावरी रिवर, कौन से राज्य को टच करके गुजरती है? Maharashtra and Andhra Pradesh is the correct answer, ठीक है, option A is the correct answer. अब आते हैं नेक्स्ट पे, Which of the following is a river following flowing from central India and join Yamuna या गंगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी मध्य भारत से बहती है और यमुना गंगा में मिलती है? तो आपको बताना है ये चार नदियां में से वो कौन सी नदी है। क्या करती है हमारे मध्य भारत, मतलब जो सेंट्रल इंडिया है वहां से फ्लो होना स्टार्ट होती है। हमारे सेंट्रल इंडिया जो नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट होते हैं, उसी तरह मिड वाला जो रीजन होता है मध्य प्रदेश वाला रीजन, उसे सेंट्रल इंडिया के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो जो हमारी मध्य भारत से क्या होती है होकर के ये नदियां बहती हैं और ये यमुना या फिर गंगा में जाकर के मिल जाती है। वो कौन सी नदी है जो हमारी यमुना और गंगा में जाकर के मिल जाती है? अब जो नदी जाकर के मिलती है उसे क्या कहेंगे? ट्रिब्यूटरीज रिवर कहेंगे। तो आपको बताना कौन है? गोमती, घाघरा, गोमती, कोशी एंड बेतवा। कौन सी नदी है हमारे जो गंगा यमुना में जाके मिल जाती है? क्या होगा correct answer? Ghaghara, Gomti, Kosi and Betwa. इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? बेतवा, ठीक है। ये बेतवा नदी क्या होती है? हमारे यमुना में जाकर के मिल जाती है। सेंट्रल रीजन से हमारे सेंट्रल इंडिया से ये फ्लो होना स्टार्ट होती है, फिर हमारी यमुना नदी में जाकर के मिल जाती है, फिर यमुना क्या गंगा नदी में मिल जाती है, फिर ये हमारे डेल्टा का फॉर्म कर लेते हैं। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? ऑप्शन थ्री। अब आते हैं नेक्स्ट पे, Which of the following following rivers of India carried most water? Bharat की निम्न में से किस नदी में सबसे अधिक जल है? ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या बताना है, वो कौन सी नदी है, वो कौन सी नदी है जो सबसे ज्यादा वाटर कंटेन करती है, स्टोर करती है, ठीक है, सबसे ज्यादा में वाटर होता है, कौन सी नदी है, जो सबसे बड़ा नदी होगा वही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे ऑप्शन ए में क्या हमारा गंगा, ऑप्शन बी हमारा क्या है ब्रह्मपुत्रा, एंड ऑप्शन सी हमारे क्या है यमुना, एंड ऑप्शन डी हमारे क्या है गोदावरी। तो आपको बताना है which of the following rivers of India carries the most water, जो सबसे ज्यादा वाटर कैरी करती है भारत की निम्न में से किस नदी में सबसे अधिक जल है। तो आपको बताना है कि भारत में इन चारों में से सबसे ज्यादा जल किसमें है। जल्दी से कमेंट करिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। अब जो बड़ी नदी होगी वही क्या करेगी, कंटेन करेगी। क्या होगा करेक्ट आंसर? बड़ी नदी कौन है हमारी, बड़ी नदी कौन है? ऑप्शन क्या होगा, गंगा या ब्रह्मपुत्र, ये दोनों में से एक हो सकता है ना, यमुना तो बिल्कुल नहीं होगा, गोदावरी, क्योंकि यहाँ पे दो सबसे लार्जेस्ट यहाँ पे रिवर आपको दिख रहा है, कौन सा, गंगा और ब्रह्मपुत्र, ठीक है, गंगा एंड ब्रह्मपुत्र। तो क्या होगा यहाँ पे जो सबसे, जो सबसे ज्यादा वाटर कंटेन करती है, यहाँ पे ये नहीं पूछ रहा है कि हमारी सबसे बड़ी नदी कौन है या लंबी नदी कौन है, ये नहीं पूछ रहा है, यहाँ पे सबसे ज्यादा वाटर कौन कैरी करती है, ठीक है। क्या होगा, अगर वाटर कैरी करने के लिए पूछा जाए तो क्या होगा, ब्रह्मपुत्रा नदी, क्योंकि इसका लेंथ कितना होता है, उनतीस सौ किलोमीटर होता है, कितना, उनतीस सौ किलोमीटर होता है। और गंगा नदी का लेंथ कितना होता है, पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर, ठीक है। तो इसमें से जो नदी बड़ी होगी वही ज्यादा वाटर क्या करेगी, कंटेन करेगी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ब्रह्मपुत्रा रिवर, तो ज्यादा वाटर कैरी करती है। अब आते हैं नेक्स्ट पे, Which of the following rivers originate beyond the Himalaya, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी हिमालय से बाहर निकलती है, ठीक है, हिमालय से बाहर निकलती है। तो जब हम ये रिवर का क्लास फर्स्ट डे जब हम क्लास लिए थे उसी दिन ये क्वेश्चन करवाया हुआ था, ठीक है, कि कौन सी नदी कौन से रेंजेस से निकलती है। कुछ हमारे कैलाश रेंजेस होते थे, ठीक है, कुछ हमारे और भी अदर रेंजेस होते थे, जैसे विंध्या रेंजेस, सतपुड़ा रेंजेस, ठीक है। तो बहुत सारी नदियाँ रेंजेस के बीच से होकर के गुजरती थी। तो यहाँ पे भी आपको क्या पूछा, तो which of the following river originate beyond Himalaya, निम्नलिखित में से कौन सी नदी हिमालय से बाहर निकलती है। तो हिमालय से कौन सी नदी निकलती है आपको बताना है। ऑप्शन है हमारे क्या, इंदस, ऑप्शन बी हमारा सरस्वती, एंड ऑप्शन सी हमारा गंगा, एंड ऑप्शन डी हमारे क्या है, यमुना। तो कौन सी नदी हमारे हिमालय से निकलती है, कौन सी नदी निकलती है हमारी, क्या होगा इसका करेक्ट आंसर, क्या होगा?
क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इंदस नदी is the correct answer. Indus नदी, ठीक है, जो क्या हमारे कहाँ से निकलती है, हमारे कैलाश रेंज। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि हम समझाए थे, ये हमारे इंडिया का मैप था, ठीक है, तो ये वाला जो रीजन था ना, यहाँ पे, यहाँ पे क्या था हमारा कैलाश, कैलाश माउंटेन था। यहाँ पे कैलाश रेंजेस से क्या होती थी, यहाँ पे एक मानसरोवर, क्या मानसरोवर, मानसरोवर एक लेक है, ठीक है, Tibet south and south and Tibet में एक मानसरोवर लेक है, जो हमारे ये जो हमारे क्या है कैलाश रेंजेस है ना, यहाँ पे हमारी स्थित है। यहीं से क्या होती है, ये हमारी जो इंदस रिवर है ना, सिंधु नदी जिसको हिंदी में बोलते हैं, सिंधु सभ्यता वाले, तो ये इंदस नदी यहीं से कैलाश रेंजेस से क्या होती है, ओरिजिनेट होती है, इधर आकर के फ्लो करती है। तो जैसे कि हम लोग फर्स्ट क्लास में बताए थे, हमारी जो इंदस रिवर थी इसकी टोटल पांच ट्रिब्यूटरीज रिवर थी। कितनी? पांच ट्रिब्यूटरीज रिवर थी। कौन कौन सी हमारी ट्रिब्यूटरीज थी? यहाँ से इंदस नदी आकर निकलती थी आकर के, फिर यहाँ पे हमारी कौन सी, झेलम, चेनाब, सतलज, ब्यास, हमारी ये सब नदी आकर के किसमें, हमारे इंदस रिवर में आकर के मिल जाती थी, ठीक है। तो ये सब क्या थी, इसकी ट्रिब्यूटरीज रिवर थी जो हमारे सिर्फ टोटल जम्मू एंड कश्मीर में आकर के मिलती थी, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट पे, Which one of the following is a north flowing river? निम्नलिखित में से कौन सी एक उत्तर की ओर बहने वाली नदी है, ठीक है। तो हमारा जो इंडिया का मैप है, कुछ हमारे इधर जैसे कि कुछ हमारे ईस्ट में बहती है, कुछ हमारे वेस्ट में बहती है, ठीक है, कुछ हमारे नॉर्थ में, कुछ हमारे साउथ में, कुछ हमारे सेंट्रल इंडिया में भी बहती है, फ्लो होती है। तो यहाँ पे आपको पूछा है ना, जो नॉर्थ में फ्लो होती है उस रिवर का नाम बताइए, ठीक है, उस रिवर का आपको नाम बताना है जो हमारे नॉर्थ में फ्लो होती है, ठीक है, जो नॉर्थ में हमारे फ्लो होती है। ऑप्शन ए हमारा है कावेरी, ऑप्शन बी हमारा नर्मदा एंड ऑप्शन सी हमारा चंबल एंड ऑप्शन डी हमारा ब्रह्मपुत्रा। तो ये तो हमारे ईस्ट वार्ड से आती है, तिब्बत वाले रीजन से, अरुणाचल प्रदेश में एंटर करती है, तो ये तो पहले हटा दिया जाए इसको, ये तो ईस्ट वार्ड हो गई। यहाँ पे नॉर्थ पूछ रहा है ना, ये हमारी चंबल नदी, ये हमारी क्या है, चंबल नदी है। ये किसकी ट्रिब्यूटरीज है, हमारे यमुना के ट्रिब्यूटरी जो हमारे साउथ वाले रीजन से आती है। ये हमारी क्या है, नर्मदा, ये हमारे मिडिल में, सेंट्रल में, ये कावेरी, ये तो बिल्कुल नहीं, ये तो साउथ साउथ में ये रिवर स्थित है ना, कहाँ, साउथ में। तो यहाँ पे कौन बची है हमारी, नर्मदा, ठीक है। नर्मदा क्या होती है, हमारी नॉर्थ वार्ड में फ्लो होती है। क्यों? ये जो हमारी विंध्या रेंजेस थी, क्या विंध्या रेंजेस और ये जो सतपुरा रेंजेस थी ना, इनके बीच से ये नदी क्या होती थी, फ्लो करके आती थी हमारी नर्मदा, जो कहाँ, मध्य प्रदेश में, कहाँ, मध्य प्रदेश में। कौन से रीजन से, मध्य प्रदेश। कौन सी हिल से, कौन सी पहाड़ी से निकलती थी हमारी, अमरकंटक, ठीक है, अमरकंटक। तो क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, नॉर्थ वार्ड में फ्लो होने वाली, नॉर्थ वाले रीजन में ये फ्लो होती है, क्या होगा, नर्मदा, ठीक है, नॉर्थ डायरेक्शन में ये फ्लो होते होकर के जाती है। अब आते हैं नेक्स्ट पे, the second largest river basin in India is of which river? Bharat में दूसरे सबसे बड़ा नदी बेसिन नदी का है। आपको यहाँ पे क्या बताना है? सेकेंड लार्जेस्ट रिवर बेसिन, सबसे मतलब सेकेंड लार्जेस्ट यहाँ पे रिवर बेसिन आपको बताना है। तो सबसे लार्जेस्ट मतलब फर्स्ट लार्जेस्ट रिवर बेसिन हमारी कौन थी, तो आप सेकंड भी बता सकते हो। तो यहाँ पे सेकंड पूछा है ना, सेकंड लार्जेस्ट रिवर बेसिन हमारे इंडिया का कौन है? ऑप्शन है हमारे क्या ब्रह्मपुत्रा, ऑप्शन बी हमारी नर्मदा, ऑप्शन सी हमारी क्या कृष्णा एंड ऑप्शन डी हमारी गोदावरी। ठीक है, तो ये क्वेश्चन में प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, सेकंड लार्जेस्ट पूछा है तो क्या होगा इसका? गोदावरी। सबसे बड़ी हमारी कौन सी? गंगा। कौन सी? गंगा। एंड दूसरी हमारी कौन सी है? गोदावरी। ठीक है, गंगा एंड गोदावरी। अब आते हैं नेक्स्ट पे, river Kaveri flow through the state of. Kaveri नदी किस राज्य से होकर बहती है? अब यहाँ पे क्या पूछा है हमारे कावेरी नदी, जो हमारी कावेरी नदी है वो किस किस राज्यों से होकर के गुजरती है? ऑप्शन है हमारा Madhya Pradesh, Maharashtra and Tamil Nadu, option B है हमारा Karnataka, Kerala and Tamil Nadu and option C है हमारा Madhya Pradesh, Gujarat and Tamil Nadu and option D हमारा केरला, कर्नाटक एंड आंध्र प्रदेश। ठीक है, क्या होगा, ये जो कावेरी नदी है हमारी, ठीक है, साउथ में बहती है, क्या हमारी कावेरी, कृष्णा, ये सब हमारे साउथ वाले रिवर्स है। तो कावेरी नदी कौन कौन से राज्य को टच करके गुजरती है, आपको इसका ना नाम बताना है। ठीक है, क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? क्या होगा, क्या होगा इसका correct answer? Karnataka, Kerala and Tamil Nadu is the correct answer. ठीक है, कर्नाटका, केरल एंड तमिलनाडु होकर के हमारी कावेरी नदी गुजरती है। Option B is the correct answer. अब आते हैं नेक्स्ट पे, Consider the following pairs: tributary river, main river, Chambal, Narmada, Son, Yamuna, Manas and Brahmaputra. Which of the pairs given above is are correctly match? निम्नलिखित युग्मों पर विचार करें। यहाँ पे आपको क्या करना है, कुछ यहाँ पे दिया हुआ है, इस पे आपको विचार करना है। सहायक नदी है हमारी मुख्य नदी, यहाँ पे कुछ हमारी ट्रिब्यूटरीज रिवर दी हुई है और हमारी कुछ क्या मेन रिवर्स दी हुई है। नंबर वन में हमारी चंबल और नर्मदा, और नंबर टू में हमारी सोन और यमुना, नंबर थ्री हमारी मानस एंड ब्रह्मपुत्रा। ऊपरी दिए गए युग्मों में से कौन से सही सुमेलित है? ठीक है, यहाँ पे हमारे कुछ ट्रिब्यूटरीज रिवर, एक साइड हमारे ट्रिब्यूटरीज रिवर दिए गए हैं और दूसरे साइड हमारे क्या मेन रिवर्स, जो हमारे मेन रिवर्स फ्लो होते हैं उसके नाम दिए गए। तो आपको बताना है कौन से मेन रिवर में हमारे ट्रिब्यूटरीज नदी वो आके सही सुमेलित है। ठीक है, करेक्टली मैच है, इसमें से आपको बताना है। तो क्या होगा, नंबर वन में हमारी चंबल एंड नर्मदा। ठीक है, तो चंबल हमारी क्या थी, किसकी ट्रिब्यूटरीज रिवर थी? चंबल हमारी यमुना नदी की ट्रिब्यूटरीज थी, तो ये तो नहीं होगा। नंबर वन गया सोन एंड यमुना, सोन नदी किसकी ट्रिब्यूटरी है हमारी? यमुना की नहीं, किसकी? गंगा की, किसकी? गंगा की, तो ये भी नहीं होगा। वन टू खत्म, बचा क्या हमारा मानस एंड ब्रह्मपुत्रा। ठीक है, मानस, मानस क्या है, मानस क्या है हमारे ब्रह्मपुत्रा नदी की सबसे लंबी ट्रिब्यूटरीज है। ठीक है, सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरीज हमारी कौन है? ब्रह्मपुत्रा नदी की। आपसे अगर क्वेश्चन पूछ दिया जाए जो ब्रह्मपुत्रा नदी की सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरीज रिवर कौन है, ट्रिब्यूटरी रिवर कौन है, तो आपको क्या बताना है? मानस। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? थ्री।
Only three. Option D is the correct answer. अब आते हैं नेक्स्ट पे। Narmada rivers originates from Amarkantak. Narmada नदी में अमरकंटक से निकलती है, अमरकंटक इन, तो ये जो नर्मदा रिवर है बताया गया है क्या, जो हमारा अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है, तो आपको बताना है, ठीक है, वो कहाँ स्थित है, कौन से राज्य से निकलती है। Option A Gujarat, option B Maharashtra, option C हमारी क्या है मध्य प्रदेश, एंड ऑप्शन डी हमारी क्या है छत्तीसगढ़। तो नर्मदा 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 ये कहाँ से निकलती है हमारी मध्य प्रदेश। क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर? ऑप्शन सी। कौन सी पहाड़ी से? अमरकंटक की पहाड़ी से। अब आते हैं नेक्स्ट पे। Which of the following rivers flow from the sediment in India? निम्नलिखित में से कौन सी नदी भारत में तलछट से बहती है? तो यहाँ पे आपको उस रिवर का नाम बताना है जो क्या करती है, जो फ्लो होती है साथ अपने साथ सेडिमेंट को भी फ्लो करके ले जाती है, उस रिवर का नाम बताना है, सेडिमेंट, ठीक है। जो भी हमारे मटेरियल होते हैं जैसे कि रॉक वगैरह होते हैं ना, तो वाटर का फ्लो ज़्यादा होने के कारण क्या करते हैं उसको अपने साथ लेकर के फ्लो करे, एक थिक लेयर होता है, ठीक है, जैसे मिट्टी वगैरह होता है उसी टाइप का थिक लेयर होता है, वो अपने रिवर के साथ अपने पानी जैसे वो फ्लो करती है ना उसी साथ अपने साथ ही उसको फ्लो करके ले जाती है। अब पा-, पानी में प्रेशर ज़्यादा होगा तो अपने साथ ही फ्लो करके ले जाएगी, जो भी छोटे छोटे कंकड़ पत्थर होंगे। तो यहाँ पे क्या है, ऑप्शन ए में गंगा, ऑप्शन बी हमारी क्या है इंदस, एंड ऑप्शन सी हमारी क्या है ब्रह्मपुत्रा, एंड ऑप्शन डी क्या है यमुना। तो यहाँ पे आपको उस रिवर का नाम बताना है, क्या river, which river flow from sediment in India, जो हमारे सेडिमेंट को साथ लेकर के फ्लो होती है। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? हमारे सेडिमेंट को साथ लेकर फ्लो करती है, कौन सी रिवर हमारे लेकर चलती है, सारे सेडिमेंट्स को अपने साथ लेकर फ्लो करती है, कौन सी river? Ganga, Indus, Brahmaputra and Yamuna. क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? ऑप्शन है, ठीक है, गंगा नदी क्या होती है, अपने साथ जितने भी सेडिमेंट्स होती है उसको अपने साथ ही बहा करके ले आती है। जो, जो भी इसमें ट्रिब्यूटरीज रिवर आती है वो भी क्या करती है, अपने साथ जो भी सेडिमेंट होते हैं वगैरह वगैरह वो अपने साथ ही लेकर के आके इसमें मिल जाती है, ठीक है। Option is the correct answer. अब आते हैं नेक्स्ट पे, the Narmada river originate in, फिर यहाँ पे हमारे आ गया नर्मदा रिवर जो कहाँ से हमारे मध्य प्रदेश में थी, ठीक है, विंध्या और सतपुड़ा रेंजेस के बीच से निकलती थी। तो ये जो हमारी नर्मदा रिवर है ना कहाँ से ओरिजिनेट होती है, आपको रेंज का नाम बताना है। इसमें ना आपको स्टेट पूछ रहा है ना आपको हिल पूछ रहा है, आपको रेंज का नाम बताना है, मतलब श्रेणी, कौन सी श्रेणी से निकलती है। ऑप्शन ए हमारे क्या है विंध्या रेंज, ऑप्शन बी क्या है हमारे मैकाल रेंज, एंड ऑप्शन सी क्या है हमारे सतपुड़ा रेंज, एंड हमारे डी क्या है महाडियो रेंज। आपको बताना है कौन से रेंज से हमारी नर्मदा रिवर फ्लो होती है। रेंज आपको श्रेणी का नाम बताना है, बिटवीन नहीं पूछ रहा है यहाँ पे कौन सी श्रेणी से कर गुजरती है। कौन सी श्रेणी होगी हमारी?
मैकाल श्रेणी, ठीक है। मैकाल रेंज से हमारी नर्मदा रिवर क्या होती है, फ्लो होती है। और ये मैकाल रेंज हमारे कहाँ, छत्तीस छत्तीसगढ़ में स्थित है, ठीक है। जो हमारे मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ दोनों को ये अलग करती है ये मैकाल रेंज, यहीं पे से हमारी नर्मदा रिवर फ्लो होती है इसी रेंज से। आपको हिल पूछा जाए तो आपको अमरकंटक बताना है, आपको रेंज पूछा जाए तो हमें मैकाल बताना है। आते हैं नेक्स्ट पे। Which of the following is an east flow following of Indian peninsula? निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय प्रायद्वीपीय की पूर्व दिशा में बहने वाली नदी है? आपको यहाँ पे क्या बताना है, वो कौन सी रिवर है, ठीक है, जो ईस्ट वार्ड फॉलोइंग मतलब पूर्व दिशा में बहती है। एक हम लोग देखिए क्या नॉर्थ दिशा में बहने वाली, मतलब नॉर्थ डायरेक्शन में बहने वाली। फिर हम लोग यहाँ पे क्या क्या पूछा जा रहा है आपके क्वेश्चन में, यहाँ पे ईस्ट हमारे पूर्व दिशा में फ्लो होने वाली कौन सी रिवर है, ठीक है, पूर्व दिशा में ईस्ट वार्ड फ्लोइंग रिवर कौन है यहाँ पे पूछ। फिर आपसे पूछ दिया जाएगा साउथ वार्ड फॉलोइंग रिवर कौन है, नॉर्थ वार्ड फॉलोइंग रिवर कौन है। इसी तरह से आपको क्वेश्चन पूछ दिए जाते हैं एग्जाम में। तो क्या होगा, ऑप्शन ए हमारा ताप्ती, ऑप्शन बी हमारा नर्मदा एंड ऑप्शन सी हमारी महानदी एंड ऑप्शन डी क्या है, पेरियार। तो कौन सी नदी हमारी ईस्ट ईस्ट में फ्लो होती है, ईस्ट में कौन सी नदी होगी हमारी, तापी, ताप्ती, नर्मदा एंड महानदी एंड पेरियार। अगर आप मैप में देखोगे कौन कौन सी रिवर कहाँ, गूगल पे आप सर्च करोगे रिवर्स मैप तो वहाँ पे आ जाएगा। वहाँ पे से काफ़ी आपको विजुअलाइज करोगे ना तो आपके माइंड में फिट हो जाएगा कि कौन सी रिवर कहाँ पे स्थित है। वो वो देख के आप पता लगा सकते हो कि कौन सी रिवर कौन से डायरेक्शन में फ्लो हो रही है। तो अगर आप नहीं देखे हो तो एक बार गूगल पे जा करके देख लीजिए। क्या होगा इसका, महानदी, ठीक है, क्या होगा, महानदी हमारे कौन से डायरेक्शन ईस्ट वार्ड में फ्लो होती है। अब आते हैं नेक्स्ट पे। Which is the longest river of peninsula India? प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन है? पहली पेनिसुलर इंडिया की सबसे लंबी नदी कौन है आपको बताना है। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी, यहाँ पे क्या सबसे लॉन्गेस्ट रिवर पूछा जा रहा है आपसे पेनिसुला इंडिया की। क्या होगा, कृष्णा, कावेरी, नर्मदा एंड गोदावरी। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? पेनिसुला इंडिया का सबसे लॉन्गेस्ट रिवर कौन सा है? क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? तो यहाँ पे अगर गंगा दे दिया जाता, गंगा दे दिया जाता तो क्या होता, हमारा गंगा होता, लेकिन यहाँ पे गंगा नहीं दिया हुआ है। तो सेकेंड लॉन्गेस्ट रिवर कौन है हमारी पेनिसुला इंडिया की, हमारी गोदावरी। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, हमारी गोदावरी रिवर। अब आते हैं नेक्स्ट पे। Which of the following groups of river in are likely to show the least erosional activity? Bharat में नदियों के निम्नलिखित में से किस समूह में सबसे कम अपरदन गतिविधि देखने की संभावना है? यहाँ पे आपको क्या बताना है, यहाँ पे से आपको बताना है कि वो रिवर की कौन सी, मतलब फॉलोइंग, यहाँ पे आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं, तो आपको इस ऑप्शन करके बताना है कि कौन सी सबसे लीस्ट इरोजनल एक्टिविटी, ठीक है, <clears throat> जो हमारी वेदरिंग, इरोजन, अपरदन ये सब वगैरह होता है ना, तो जितनी भी रिवर्स होती है ये सब कर करके जाती है, ठीक है। कुछ हिमालय से निकलती है तो इरोजन, वेदरिंग ये सब करते हुए हमारी रिवर्स निकलती है। तो यहाँ पे आपको क्या पूछ रहा है, सबसे कम अपरदन गतिविधि कौन से रीजन में आपको देखने को मिलती है? सबसे कम मतलब लीस्ट होराइजन आपको कौन से रीजन में देखने को मिलेगी? पहला हिमालय रिवर, जो हमारी हिमालय रिवर फ्लो होती है उसमें सबसे कम क्या होगी? सबसे लीस्ट इरोजन होगी, सबसे कम अपरदन होगा। या फिर B the those rising in the great plain of India, ठीक है, जो हमारे ग्रेट प्लेन इंडिया में मौजूद है वो the thin streams flowing into the Arabian Sea, और जो हमारे जो पतले रिवर होते हैं, पतले पतले रिवर होते हैं जो हमारे अरेबियन सी में जाकर गिरते हैं उसमें, या फिर हमारे the eastward flowing peninsula river, जो हमारे पूर्व दिशा में बहने वाली जो हमारी नदियाँ हैं उसमें सबसे कम इरोजन अपरदन देखने को मिलेगी। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? हिमालय रिवर में तो सबसे कम अपरदन होने का चांस ही नहीं है, ठीक है, तो ये तो क्या ग्रेट प्लेन रीजन में भी यहाँ पे आप, यहाँ पे भी सबसे ज़्यादा इरोजन होता है। The thin stream flowing in the जो अरेबियन सी में गिरती है तो यहाँ पे इरोजन होगा ही। ये हमारी क्या जो eastward flowing, eastward flowing river बहुत हमारी कम है, ठीक है, तो इधर हमारी इरोजन की चांसेस बहुत घट जाती है। यहाँ पे क्या होगा, सबसे कम देखने को मिलेगा। Option D is the correct answer. अब आते हैं नेक्स्ट पे, Which of the following rivers follow through Maharashtra and Gujarat? निम्नलिखित में से कौन सी नदी महाराष्ट्र और गुजरात होकर बहती है? तो आपको उस नदी का नाम बताना है जो हमारे महाराष्ट्र और गुजरात में बहती है, वो कौन सी नदी है? ऑप्शन है हमारे क्या साबरमती, ऑप्शन बी हमारे क्या Godavari river, and option C हमारी माही नदी, एंड ऑप्शन डी हमारे क्या ताप्ती नदी। तो क्या महाराष्ट्र और हमारी गुजरात में बहने वाली नदी को आपको नाम बताना है, ठीक है। वो कौन सी नदी है जो हमारे महाराष्ट्र और गुजरात से होकर निकलती है? कौन सी नदी है हमारी, कौन सी नदी है? ताप्ती, ठीक है, जो हमारी ताप्ती रिवर है ना, हमारे महाराष्ट्र और गुजरात होकर के गुजरती है, ऑप्शन डी। अब आते हैं नेक्स्ट पे, Which one of the following east flowing river India form rift valley due to down warping? Bharat की पूर्व की ओर बहने वाली निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नीचे की ओर मुड़ने के कारण दरार घाटी बनाती है? तो आपको उस नदी का नाम बताना है, ठीक है। तो जो नीचे की ओर जब वो कर्व होती है ना, टर्न होती है ना रिवर, तो क्या होती है, एक दरार घाटी का फॉर्म कर लेती है, एक रिफ्ट वैली का फॉर्म कर लेती है वो रिवर। जब नीचे की ओर आती है, जब वो मुड़ती है, ठीक है, तो वहाँ पे क्या कर लेती है हमारी दरार घाटी, जिसे रिफ्ट वैली कहते हैं, रिफ्ट वैली नाम से जाना जाता है, तो रिफ्ट वैली का फॉर्म कर लेती है, जिसे दरार घाटी के नाम से जानते हैं। वो कौन सी रिवर है जो इसका फॉर्म करती है? ऑप्शन है हमारा दामोदर, ऑप्शन बी क्या है हमारा महानदी, ऑप्शन सी हमारी सोन नदी, एंड ऑप्शन डी हमारी क्या है यमुना नदी। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? कौन हमारे दरार घाटी का फॉर्म करती है, कौन सी नदी हमारी, कौन सी नदी हो गई हमारी दामोदर, ठीक है, जो हमारी दामोदर नदी है वो हमारी रिफ्ट वैली का फॉर्म कर लेती है।
आते हैं next, the longest river of peninsula India. अब यहाँ पे क्या पूछ रहा है, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी आपको बताना है। नर्मदा, गोदावरी, महानदी एंड कावेरी। क्या होगा? सबसे लंबी नदी गोदावरी, ठीक है, ये क्वेश्चन तो रिपीट हो गया। अब आते हैं नेक्स्ट पे, Which city is located on the bank of the river Brahmaputra? कौन सा शहर ब्रह्मपुत्रा नदी के तट पर स्थित है? तो यहाँ पे आप क्या पूछ रहा है, जो हमारी सबसे इंडिया की सबसे क्या है, सबसे लार्ज, इंडिया नहीं बोल सकते, वर्ल्ड की सबसे लार्जेस्ट रिवर हमारी ब्रह्मपुत्रा, ठीक है। वर्ल्ड का आपसे पूछा जाए सबसे बड़ी नदी कौन है तो ब्रह्मपुत्रा, और इंडिया का पूछा जाए तो हमारी गंगा। तो यहाँ पे पूछा जो ब्रह्मपुत्रा रिवर है ना, ये हमारे कौन से शहर के तट में ये स्थित है। आई मीन जो ब्रह्मपुत्रा नदी कहीं से भी रिवर फ्लो होती है तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तो ये कौन से शहर को या फिर राज्य को क्या करती है, टच करके ये निकलती है हमारी ब्रह्मपुत्रा रिवर। ऑप्शन है हमारा कानपुर, ऑप्शन बी हमारा क्या श्रीनगर, एंड ऑप्शन सी क्या है हमारा डिब्रूगढ़, एंड ऑप्शन डी हमारे क्या है लखनऊ। तो अगर आप देखोगे ब्रह्मपुत्रा कहाँ से फ्लो होती है, हमारे तिब्बत वाला रीजन से अरुणाचल <coughs> प्रदेश इंटर करते हुए ये हमारे बांग्लादेश से होते हुए बंगाल में गिरती है। तो <coughs> ये तो हमारे कानपुर हमारे नॉर्थ वाले रीजन में हो गया, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा। ये देख रहे हो हमारे ईस्ट वाले डायरेक्शन में ये हमारी फ्लो हो रही है। श्रीनगर ये भी हमारे नॉर्थ डायरेक्शन में, तो बिल्कुल नहीं होगा। ये डिब्रूगढ़ कहाँ पड़ता है हमारे, डिब्रूगढ़ हमारे असम में पड़ता है, ठीक है। असम का एक शहर का नाम है, सिटी का नाम है डिब्रूगढ़, वहीं ये पड़ता है, ठीक है। लखनऊ ये भी हमारे क्या नॉर्थ वाले रीजन में हो गया, तो ये भी नहीं होता। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा डिब्रूगढ़, ठीक है। तो ये हमारे सेवन सिस्टर्स में इधर वाले रीजन में आते हैं ना असम, डिब्रूगढ़ वहीं का एक क्षेत्र, सिटी, शहर का नाम है, जहाँ पे क्या होता है सबसे ज़्यादा ट्री जो हमारे चाय पत्ती होती है ना, वहाँ का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा किया जाता है हमारे डिब्रूगढ़ में, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन सी। इसी शहर में हमारी क्या ब्रह्मपुत्रा नदी से तट से होकर के गुजरती है। अब आते हैं नेक्स्ट पे, Which of the following river join Ganga Allahabad, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी इलाहाबाद में गंगा में मिलती है? आपको बताना है कि ज्वाइंस गंगा, तो गंगा को कौन सी नदी इलाहाबाद में आकर के ज्वाइन करती है, ठीक है। मतलब इलाहाबाद वाला रीजन है जहाँ से गंगा नदी फ्लो होती है, तो वहाँ पे और कौन से रीजन, कौन सी गंगा यहाँ पे आकर के मिलती है, ठीक है। ऑप्शन है हमारा गंडक, ऑप्शन बी क्या हमारा घाघरा, एंड ऑप्शन सी हमारा क्या कोसी, ऑप्शन डी हमारे क्या यमुना। तो आपको बताना है वो कौन सी नदी है जो इलाहाबाद में गंगा में आकर के मिल जाती है। अब गंगा है हमारे बिहार में भी फ्लो होती है, ठीक है, फ्लो करके कहाँ हमारे <coughs> बंगाल में गिरती है। तो गंगा या इलाहाबाद वाले रीजन में हमें और कौन सी नदी आकर के मिलती है? हमारी गंडक है, घाघरा है, कोसी है और यमुना। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? जल्दी से कमेंट करिए।
क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? कौन सी नदी मिलती है हमारी गंगा में इलाहाबाद वाले रीजन में? गंडक, घाघरा, ये तो हमारे बिहार वाले क्षेत्र में। क्या होगा? Yamuna is the correct answer. Yamuna नदी आकर के गंगा में इलाहाबाद वाले क्षेत्र में आकर के मिल जाती है, ऑप्शन डी। अब आते हैं नेक्स्ट पे। Shivam I mean Shiva समु Shiva Samudram falls is situated on the bank on which river? Shiv Samudram जो जलप्रपात है किस नदी के तट पर स्थित है? फिर हमारे यहाँ गए ये जो वाटरफॉल है हमारे कौन से, शिव समुद्रम वाटरफॉल, ठीक है। तो आपको बताना है जो शिव समुद्रम जलप्रपात है किस नदी के तट पर है। आपको रिवर बैंक का नाम बताना है कौन से नदी के तट पर है। ऑप्शन है हमारी क्या, Krishna, option B Godavari, option C Kaveri and option D क्या हमारी महानदी। कौन सी नदी पे हमारे, जल्दी से कमेंट करिए। शिव समुद्रम कौन सी नदी पे हमारे शिव समुद्रम फॉल जो कहाँ पड़ता है हमारे कर्नाटका में, क्या होगा? Kaveri river is the correct answer. क्या होगा? कावेरी रिवर। अब आते हैं नेक्स्ट पे, ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, इंडियन रिवर का। The mountain peak located where the Tsangpo Brahmaputra river takes a hairpin bend from west to east trend to north short trend is. तो जो सांगपो ब्रह्मपुत्रा जिसके नाम से जानते हैं, जो सांगपो रिवर है ना, ब्रह्मपुत्रा नदी, जहाँ पश्चिम पूर्व दिशा से उत्तर दिशा की ओर एक हेयरपिन मोड़ लेती है, वहाँ स्थित पर्वत शिखर है, ठीक है। अब रिवर है, फ्लो करके आएगी, अब डायरेक्ट तो स्ट्रेट तो फ्लो नहीं होगी ना, कहीं कहीं पे उनको क्या लेना पड़ता है, बेंड बेंड करना पड़ता है, मतलब मुड़ना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक hair pin hair pin bend लेती है, मतलब अचानक से मुड़ना, जैसे कोई ड्राइव करता है तो क्या होता है, कर्व आता है वहाँ पे, तो अचानक से उसको क्या मोड़ना पड़ता है। तो ये भी हेयर पिन अचानक से क्या होती है, मोड़ लेती है अपनी रिवर को। कौन सी, हमारी ब्रह्मपुत्रा रिवर, जिसको तिब्बत में सांगपो रिवर के नाम से जाना जाता है। जो ब्रह्मपुत्रा नदी है ये <coughs> इसको और भी अलग अलग नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो अलग अलग जगह अलग अलग नाम से जाना जाता है। जैसे तिब्बत में हमारे सांगपो रिवर, इंडिया में हमारे क्या ब्रह्मपुत्रा रिवर, एंड हमारे कुछ और भी अदर रीजन है बांग्लादेश में इसे जमुना नदी के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे क्या पूछ रहा है आपको, तो सांगपो ब्रह्मपुत्रा नदी जहाँ पश्चिम पूर्व दिशा से उत्तर दक्षिण दिशा की ओर एक हेयरपिन मोड़ लेती है, वह स्थित पर्वत शिखर कौन है। तो आपको बताना है जब ये मोड़ लेती है ना, हेयर पिन पिन क्या एक बेंड लेती है, मतलब मुड़ाव मुड़ती है, तो आपको बताना वो कौन से शिखर के पास ही मुड़ती है। तारामती, शिलोंग, नामचा बरवा एंड करबी। आपको शिखर का नाम बताना है, ठीक है, रेंज का नाम बताना है कौन से शिखर पे ये आकर के मुड़ती है। कौन से शिखर पे मुड़ती है हमारी नामचा एंड वारवा वाला जो शिखर है ना, नॉर्थ से ईस्ट वाले, कौन से रीजन में हमारे? East west east and north south वाले जो रीजन है, यहाँ से क्या होती है? डायरेक्ट बेंड करती है। कौन से श्रेणी से हमारे? नामचा बर, बरवा, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी। तो ये था हमारे क्या इंडियन रिवर्स का। इससे इससे ज़्यादा क्वेश्चन आपको पूछे नहीं जाएंगे कोई भी एग्जाम में। अगर आप इतना याद रखते हैं तो आपका एग्जाम बिल्कुल अच्छा जाने वाला है, क्योंकि ये बहुत हर एग्जाम में आपको ये पूछा जाता है इंडियन रिवर कौन सी नदी कहाँ से निकली, कौन सी नदी कहाँ पे जाकर के मुड़ी, कौन सी नदी किससे जाकर के मिली, ट्रिब्यूटरीज रिवर, ये सब आपको हर एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। तो इसलिए आपको ये अगर इसे आप याद रखते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा है। तो फिर हम लोग मिलेंगे आप नेक्स्ट क्लास में हमारे नेक्स्ट टॉपिक के साथ, ठीक है। तो हमारे इंडियन रिवर्स की आज क्लास खत्म होती है, हम लोग मिलेंगे आप कल नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.